आपका पहले अंक का तीसरे दृश्य जो है, तीन जो दृश्य हैं वो पूरे हो गए थे। फिर उसे सीने से लगाकर फिर से चूमने लगती है और पूछती है कि महाराज ने इसका नाम क्या रखा है। फिर यहाँ पर MAADHVI गालव से कहती है कि क्या तुम्हें 200 घोड़े मिल गए? MAADHVI का जब गालव परिचय कराता है, MAADHVI को देखते ही ये क्या, ये ययाति की पुत्री है। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे IV SEM के B.COM के जितने भी विद्यार्थी हैं, आप सबका इस REVISION क्लास में स्वागत है। आज मैं MAADHVI का जो दूसरा अंक है उसके बारे में आपको जानकारी दूंगी। पहले अंक में आपको आपका REVISION यहां तक हो गया था कि गालव जो है ययाति के पास जब जाता है, यहाँ पर गरुड़ पक्षी जब क्या है ये इन्हीं गालव को कहते हैं कि ययाति के आश्रम में जाओ और तुम्हारी इच्छा पूरी होगी। तो जब गालव ययाति के आश्रम में जाता है तो ययाति ने इस गुरु दक्षिणा का साधन बनाकर यानी MAADHVI को जो है दान में गालव को दे देता है। इसके बाद MAADHVI को लेकर गालव क्या है फिर घोड़ों की खोज में निकल पड़ते हैं। इन दोनों में प्रेम भी हो जाता है। इसके बाद वो उत्तराखंड अयोध्या नगरी जाते हैं। वहां पर हरिश्च ने राजज्योतिष से MAADHVI के अंगों की जांच करवाकर ये पता लगाते हैं कि वो सचमुच चक्रवर्ती राजाओं को जन्म देगी। इसके बाद घोड़ों के लिए MAADHVI को क्या है हरिश्च के राजमहल में रहना पड़ता है। फिर MAADHVI को छोटा सा मुकुट पहना पहनाकर छोटा सा मुकुट पहनाकर बढ़िया ओढ़नी डालकर उसे रानीवास में लेकर दासियां जाती है। यहां तक आपका पहले अंक का तीसरे दृश्य जो है, तीन जो दृश्य हैं वो पूरे हो गए थे। आज दूसरे अंक में दूसरे अंक में चार दृश्य हैं। तो आज मैं इन चारों दृश्यों के बारे में जानकारी दूंगी। यहाँ पर जैसे ही MAADHVI क्या है राजमहल में जाती है, इसके बाद अयोध्या नरेश के यहाँ एक साल उसे रहना पड़ता है। MAADHVI जब अयोध्या नगरी की पटरानी बनती है तो उसे देखने के लिए प्रजा उमड़ उमड़ कर आती है। उसकी सौंदर्यता की चर्चा चारों तरफ होती है। अयोध्या नरेश जो है हरिश्च MAADHVI पर मुग्ध हो जाते हैं। MAADHVI को ज्यादा वो चाहने लगते हैं। वो हमेशा के लिए उन्हीं के रानीवास में रखने के लिए MAADHVI को तैयार भी हो जाते हैं।
फिर क्या है, अभी अयोध्या नगरी में MAADHVI ने चक्रवर्ती राजा को जन्म देती है। जन्म के बाद MAADHVI क्या है, वहां पर दो दासियां और घय उसके साथ हैं। MAADHVI बच्चे को अपने गोद में लेकर एक बार उसके ललाट पर, उसके सर पर हाथ फहराते हुए उसे चूमती है। फिर बच्चे को लेकर धई के हाथ में सौंप देती है। यहाँ पर अयोध्या नगरी में यानी चक्रवर्ती राजा के जन्म दिवस पर धूम मची है, ढोल मंजारे बज रहे हैं और चारों तरफ मिठाई बांटी जा रही है। ऐसा उत्सव है। तो राजमहल के अंदर MAADHVI अपने बच्चे को चूम कर धई के हाथ में दे देती है। फिर क्या है, धय जैसे ही बच्चे को अपने गोद में लेते हैं, कहते हैं कि महारानी यानी MAADHVI से कहते हैं कि इसका नाक नक्शा सब आप पर गया है, ऊंचा ललाट, ठीक सी नाक, इसका गोरा रंग सब आप पर गया है। MAADHVI बच्चे को फिर से धई के हाथों से ले लेती है, फिर उसे सीने से लगाकर फिर से चूमने लगती है और पूछती है कि महाराज ने इसका नाम क्या रखा है। तो यहाँ पर धय कहते हैं कि इसका नाम महाराज ने वसुमना रखा है। तो MAADHVI फिर बच्चे को एक बार सीने से लगाते हुए धई के हाथ में सौंप देती है और कहती है कि इसे महाराज को दे देना। फिर क्या है, यहाँ पर MAADHVI यानी अपने आप में वसुमना वसुमना इसे नाम क्या है बुदबुदाने लगती है। फिर क्या है, अभी यहाँ पर धय कहते हैं कि MAADHVI से कि आप तो यहाँ की पटरानी है, युवराज को छोड़कर मत जाइए, आप यहीं पर रह सकती है। लेकिन MAADHVI वहां पर रहने के लिए तैयार नहीं थी। फिर वो बच्चे को सौंपने के बाद जैसे ही बच्चे को अंदर लिया जा रहा था, MAADHVI उसी ओर देख रही थी जब तक कि उसकी आंखों से वो बच्चा ओझल ना हो जाए। इसके बाद MAADHVI ये एक पत्थर पर बैठ जाती है, फिर बैठ जाती एक पत्थर पर बैठ जाती है और अपने आप में कहने लगती है कि गालव तुम कहाँ हो, अभी तक तुम क्यों नहीं आए। फिर कुछ ही देर में गालव वहां पर उपस्थित होता है।
गालव वहां पर उपस्थित होता है। MAADHVI गालव को देखते ही, गालव तुम आ गए, तुमने वसुमना को देखा? तो गालव यहां पर कहते हैं कि कौन वसुमना? मेरा पुत्र वसुमना। तो यहां पर गालव कहते हैं कि वो तुम्हारा पुत्र नहीं था, बल्कि वो अयोध्या नरेश का पुत्र है। बच्चे को तुम भूल जाओ। MAADHVI बच्चे के प्रेम में डूब चुकी है। फिर वो कहती है कि तुम सुन रहे हो बच्चे की रोने की आवाज? तो यहाँ पर गालव कहते हैं कि किसी की रोने की आवाज यहाँ पर नहीं आ रही है, तुम्हें भ्रम हो गया है MAADHVI, चलो यहाँ से चलते हैं। लेकिन MAADHVI उसी पत्थर पर बैठकर अपने बच्चे की ही बातें करती रहती है। धैर्य कह रही थी कि उसका रंग, उसका ऊंचा ललाट, तीखी नाक बिल्कुल मेरे ऊपर गया है। फिर से धैर्य बांधते हुए यहाँ पर गालव कहते हैं कि वो पुत्र सिर्फ नरेश का है, अयोध्या नरेश का है, तुम्हारा पुत्र नहीं है MAADHVI. और फिर यहाँ पर फिर या MAADHVI गालव से पूछती है कि क्या तुम्हें 200 घोड़े मिल गए? गालव वही उत्साह से कहता है कि हाँ, मुझे घोड़े मिल गए, 200 घोड़े, और इतने बढ़िया घोड़े थे कि क्या बताऊं। मैंने उसे गुरु के आश्रम में यानी विश्वामित्र के यहाँ भेज भी दिए हैं। कहाँ मैं उसे उन्हें लेकर हाँकता फिरूंगा, इसीलिए मैंने गुरु विश्वामित्र के यहाँ भेज दिए हैं। फिर MAADHVI MAADHVI और गालव में इसी तरह की बातें होती हैं। तभी वहां पर अयोध्या नगर के मंत्री आते हैं और MAADHVI से कहते हैं कि MAADHVI, यानी यहाँ पर MAADHVI से कहते हैं कि पटरानी, अगर आप चाहे तो बच्चे के जन्म उत्सव तक अयोध्या में ही ठहर सकती हो। MAADHVI इस बात को सुनते ही हर्षित हो जाती है, खुशी से वो कहती है कि गालव तुमने सुना, यानी अयोध्या नरेश ने कहा है कि मैं और कुछ दिन अपने बच्चे के साथ रह सकती हूँ। फिर वो बहुत खुशी से उछल पड़ती है। फिर यहाँ पर जो मंत्री हैं वो कहते हैं कि हाँ, जो युवराज है वो राजमहल के अंदर रहेंगे और आपको जो अतिथि गृह है वहां पर आप ठहर सकते हो। इस बात से फिर से MAADHVI उदास हो जाती है। और यहाँ पर मंत्री ये भी कहते हैं कि महाराज को आपकी स्वास्थ्य की चिंता है, अभी आप में इतनी शक्ति नहीं है कि आप फिर से क्या है वनों में घूम सको, फिर से कहीं और जा सको, इसीलिए आप ठहर भी सकती है। तो यहाँ पर MAADHVI, जबकि उसे पता चलता है कि वो जो है अतिथि गृह में रहेगी और जो इसका जो बेटा है वसुमना वो राजमहल के अंदर। तो इस बात से यहाँ पर मंत्री, मंत्री से कहती है MAADHVI कि जिस यानी यहाँ पर वो कहती है कि मुझे और अयोध्या नगरी में नहीं रहना। फिर यहाँ पर मंत्री कहते हैं कि क्या आप राजा से विदा नहीं लेंगी? तो MAADHVI कहती है कि मैं जिससे विदा लेना चाहती थी उससे ले लिया। फिर वहां से गालव और MAADHVI फिर और घोड़ों की खोज में निकल पड़ते हैं। फिर वही वनों से वही पर्वतों से होते हुए वे क्या है काशी नरेश के यहाँ पहुंचते हैं। गालव को पता लगा था कि काशी के जो नरेश हैं दिवोदास, उनके पास भी अश्वमेधी घोड़े हैं। यहाँ पर जब वो काशी नरेश के यहाँ आते हैं तो गालव दिवोदास को क्या है MAADHVI का परिचय कराता है। और ये कह, ये भी कहते हैं कि यहाँ पर देखिए दिवोदास जो राजा है वो अपने आप को बड़ा शूर और वीर समझता था, लेकिन वो बहुत दुबले पतले से और उनकी बड़ी बड़ी से मूछें, हर बात पर मूछों पर ताव देते थे। फिर क्या है ये जो दिवोदास है वो एक रसिक राजा भी थे, बहुत सारी रानियां इनकी थी। और क्या है ये इनकी 35 रानियां थी। और क्या है यहाँ पर दिवोदास जो है हमेशा सेविका यानी जो सेविकाएं होती हैं उन्हीं में घिरे रहते थे। बहुत ही रसिक राजा थे। MAADHVI का जब गालव परिचय कराता है, MAADHVI को देखते ही ये क्या ये ययाति की पुत्री है, ऐसा लग रहा है कि ये क्या है जंगल से सीधे चली आई है और इसके वस्त्र से बदबू भी आ रही है, बास मार रही है। दिवोदास MAADHVI को देखकर ये कहते हैं और ये भी कहते हैं कि दोनों वक्त क्या तुम अपने पिता के आश्रम में कौवे उड़ा रही थी। फिर यहाँ पर गालव जब ये सुनता है तो कहता है कि ये तो अयोध्या नरेश के यहाँ उनकी रानीवास में एक साल रह चुकी है और इसने चक्रवर्ती राजा को भी जन्म दिया, ये भी कहते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि देवोदास अपने दिवोदास जो है विदूषक के साथ बातें भी करते हैं और कहते हैं कि देखो कन्याएं हमारी और खींची चली आती है। देखिए दिवोदास जो है वो रसिक राजा थे और वो कहते हैं कि यहाँ पर कन्याएं हमारी ओर खींची चली आती है। जब भी हम बाज यानी क्या है बाजार के रास्ते से जाते हैं तो वहां पर महिलाएं लड़कियां खचाखच भर जाती हैं और हमें आड़ से देखने लगती है। तो विदूषक क्या है उसकी प्रशंसा करते हुए आपके सौंदर्य को देखने के लिए महाराज और आपकी क्या है वीरता को देखने के लिए, तो यहाँ पर फिर से अपने मूछों पर ताप देते हुए फिर वो कहता है कि ऐसा। देखिए दिवोदास इस नाटक में एक रसिक राजा के रूप में है। फिर क्या है यहाँ पर जो इसके पीठ पर, दिवोदास की पीठ पर एक सेविका चंदन लगाती रहती है। तो वो सेविका को यानी उसका हाथ पकड़कर खींचते हुए कहते हैं कि तुम अपने प्रेमी को भी इसी तरह से क्या है चंदन लगाती हो, जैसे कि दीवार पर गोबर पोत रही हो। देखिए यहाँ पर वो फिर इस तरह की बातें सेविका से करने लगते हैं। सेविका लज्जा से क्या है सर झुका लेती है। फिर क्या है जब गालव कहता है कि MAADHVI क्या है अयोध्या नरेश के यहाँ भी एक साल रानीवास में रह चुकी है, फिर उसने चक्रवर्ती राजा को भी जन्म दिया है। तो यहाँ पर तभी क्या है वहां एक परिचारक आता है और कहता है कि एक परिचारक वहां पर आता है और कहता है कि कोई साधु आपसे मिलने के लिए आया है। तभी साधु का यानी साधु को बुलाया जाता है, साधु वहां पर आते हैं। फिर दिवोदास साधु से बात करते हैं। साधु उनको आशीर्वाद देते हुए कहते हैं कि भृगु मुनि ने, भृगु मुनि दिवोदास के मुनि थे, उन्होंने बताया है कि इस वर्ष उनको शीघ्र ही पुत्र लाभ होगा। ये आ, क्या है उनकी, उन्होंने भविष्यवाणी की है। तो यहाँ पर दिवोदास कहते हैं कि पिछले पिछले कई वर्षों से हमें क्या है हमारी वंश में वृद्धि हो रही है, लेकिन लड़कों की नहीं, पुत्रों की नहीं, पुत्रियों की, लड़कियों की, क्योंकि दिवोदास को सत्रह बेटियां थी, पैंतीस रानियां और सत्रह बेटियां थी। फिर वो कहता है कि यहाँ पर हाँ वृद्धि हो रही है, क्या बेटों की होगी या बेटियों की? तो यहाँ पर साधु कहते हैं कि कि भृगु मुनि ने भविष्यवाणी की है कि आपको शीघ्र ही पुत्र लाभ होगा। तो यहाँ पर MAADHVI की और देखते हुए कहते हैं कि जो पुत्र हमें जिससे लाभ होगा वो पहले ही झोली पसारे हमारे सामने खड़ी है।
फिर वहां पर साधु से कहते हैं कि हाँ, बेटा तो बाद में होगा और बड़ा होने में उसे काफी समय लग जाएगा, लेकिन शत्रु जो है हमारी सीमा पर खड़े हुए हैं। तो साधु कहते हैं कि यहाँ पर भृगु मुनि उसके लिए भी कोई अनुष्ठान करेंगे, इस तरह से कहते हैं। यहाँ पर MAADHVI को दिवोदास अपने रानीवास में लेने के लिए तैयार हो जाते हैं और कहते हैं कि मेरे पास सिर्फ 200 घोड़े हैं, 200 घोड़ों के लिए MAADHVI को एक साल दिवोदास के राजमहल में रहना पड़ता है। और यहाँ पर क्या है, MAADHVI, MAADHVI को फिर से वही छोटा सा मुकुट और उस पर ओढ़नी बढ़िया डालते हुए दासियां उसे ले जाने के लिए तैयार होती है। दिवोदास के राजमहल में MAADHVI को लेकर चले जाते हैं दासियां। यहाँ पर देखिए, किसे मालूम था कि अब जो विसता नदी में बाढ़ आ गई है, बहुत सारे घोड़े क्या है भागते हुए जा रहे हैं। एक आदमी कहता है कि इतने सारे घोड़े भाग रहे हैं एक ही साथ, देखिए कितने सारे घोड़े हैं, इनकी टापों की, यानी टापों से ऐसे लग रहा है कि धरती कांप रही हो। फिर वहां पर पता चलता है कि विसता नदी में बाढ़ आ गई थी और जो उस नदी में बहुत सारे अश्वमेधी घोड़े जो है डूब गए थे। बचे हुए घोड़े क्या है साधु लोग हाँकते हुए उन्हें विश्वामित्र के आश्रम में ले जा रहे हैं। तो यहाँ पर और एक आदमी कहता है कि क्या विश्वामित्र अश्वशाला खोलना चाहते हैं इतने सारे घोड़ों को लेकर? और ये भी सुनने में आया है कि उन्होंने अपने शिष्य से गुरु दक्षिणा में मांगे तो अश्वमेधी घोड़े ही मांगे। ऐसी बातें होती हैं। इधर जो है विश्वामित्र का आश्रम है, तापास है, वो गालव के क्या है मित्र है। अब जो है यहाँ पर तापास अपने गुरु को प्रणाम करते हुए क्या है बोलते हैं कि इतने दिन तक मैं चुप रहा महाराज, अब मैं चुप नहीं रह सकता। आपने गुरु दक्षिणा में जो गालव से 800 अश्वमेधी घोड़े हैं उसके जुटाने के लिए उसने बहुत संघर्ष किया है और उसका साधन ययाति पुत्री MAADHVI बनी हुई है। और अगर अभी समस्त अभी जितने भी घोड़े थे वो क्या है विसता नदी में डूब चुके हैं, बचे हुए घोड़े आपके आश्रम में आ गए हैं। अब वो घोड़े कहाँ खोजते हुए फिरेगा? और क्या है यहाँ पर विश्वामित्र कहते हैं कि हमने सुना है कि उशीनर जो राजा है उन्हीं के पास भी, उनके पास भी 200 घोड़े हैं। तो यहाँ पर तापास कहते हैं कि हाँ, ये सब आपको ठीक से पता है कि और किसके पास आर्यवत में घोड़े हैं?
तब भी वो 600 घोड़े जुटा सकेगा। बचे 200 घोड़ों के लिए वो क्या है, फिर वो क्या है, आत्महत्या कर लेगा और उसकी ये दशा मैं नहीं देख सकता। मैं उसका मित्र हूँ गुरुराज, मैं उसकी ये दशा देख नहीं सकता। इस तरह से तापास कहते हैं। विश्वामित्र कहते हैं कि हाँ, वो बहुत महत्वाकांक्षी है और हठी भी है, वो ऋण से मुक्त नहीं होगा, ना कि वो यश, वो क्षमा याचना भी मांगेगा और वो बहुत ही महत्वाकांक्षी है। इस तरह से तापास जो है, तापास से विश्वामित्र कहते हैं। तो तापास कहता है कि मैं वो सब नहीं जानता, आप उसे ऋण से मुक्त कर दीजिए और अगर आप ऋण से मुक्त नहीं करेंगे तो वो और घोड़े जुटा नहीं पाने की वजह से वो क्या है, आत्महत्या कर लेगा। लेकिन यहाँ पर विश्वामित्र कहते हैं कि वो ऋण से मुक्त होना नहीं चाहेगा। तब क्या है, तापास क्या है, अपने गुरु से कहते हैं कि अगर आप यानी ऋण से आप मुक्त भी नहीं करेंगे तब भी मैं क्या है, गालब से कहूंगा कि वो ऋण से मुक्त है। इस तरह से और अवश्य ही मैं उसे मिलूंगा और ये भी कहूंगा कि वो क्या है, ऋण से मुक्त है। इस तरह से कहते हुए गालव वहां से चला जाता है। तो ये रहा आपका दूसरे अंक का, दूसरे अंक में जो चार दृश्य हैं वो यहाँ तक होते हैं। अगली कक्षा में फिर रिवीजन कक्षा में, अगली रिवीजन कक्षा में फिर से मैं तीसरे अंक के बारे में जानकारी दूंगी। धन्यवाद।